राजधानी देरदून में कैबिनेट मंत्री सत्पाल महराज ने परेट अन्विभाग के अधिकारियों के साथ एक बैठक आयो जित की बैठक में कैबिनेट मंत्री ने उपस्तित अधिकारियों को होमस्टे को बढ़ावा देने जाने के निर्देश दिये इसके साथ ही उन्होंने कहा कि होमस्टे योजना में कमरों की संख्या को बढ़ा कर 6 से 12 की जाए ताकि होमस्टे कारोबार को बढ़ावा दिया जा सके इसके आगे उन्होंने कहा कि उत्तरा खंड में Sleeping Under the Sky नाम से एक नया कॉंसेप भिलाया जाए जिसके अंतरकत पहाडों में परेटकों के लिए सोनी की विवस्था की जाएगी ताकि जब परेटक सुबह उठे तो उन्हें पहाडों का सुन्दर द्रिश्च नजर आए देरादुन से ब्यूरो चीफ अबनीश गुपता की रिपोर्ट मैं चाहता हूँ कि हमारे जो ग्रामीन जीवन के अंदर जो जातरी जाते हैं और होमस्टे का भी जो फायदा उठाते हैं फिर भी वहाँ पर जो स्टार्ज हैं उनको आम देख नहीं पाते हैं खासकर हम शहरों में रहते हैं इतनी जादा रोशनी होती है कि स्टार्ज नजर नहीं आते हैं तो हमारा यह अभियान है कि सीधा स्टार्ज और उसके लिए हम लोग चाहते हैं कि एक सेफ जगे को चुन करके ग्रामीन जो लड़के हैं हमारे युवा मंगल दल हैं को एक बेड लगा दे और उसमें लोग सो करके रात्री को स्टार्ज भी देखें तो स्टार्ज का भी अन्भव हो ही हम चाहते हैं के लिए हमारे रुद्व्याक के जिले के अंदर हमने एक पूरा ग्लावस उसमें कांच के शीशे लगाए हैं रूप पर ताके आप नीचे लेट करके देख सकें पर गाउं-गाउं में यह अभियान चल सकता है विदेशों में भी लोग इस प्रकार का अभियान चलाते हैं तो हम चाहते हैं कि आप एक बेड लगा के गाउं में और इसमें बच्चे शरीक होंगे तो हमारे गाउं-गाउं का टूरिजम बढ़ेगा